फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको handbag बनाना बताऊंगी। ये मीडियम साइज़ का मैं बैग बना रही हूँ। तो ये देखो, इसमें मैंने सिलाइयाँ लगा रखी हैं, बीच में मैंने foam लगाई है। तो आपको इस तरीके से ये कपड़ा रेडी कर लेना है। अब इसकी मैं चौड़ाई और लंबाई बताऊंगी। तो इसकी चौड़ाई है तेरह इंची की। अब हम लंबाई नापेंगे इसकी। तो लंबाई है इसकी छब्बीस इंची की। तो आपको इस तरीके से लंबाई चौड़ाई ले लेनी है। अब ऊपर की साइड से हम नापेंगे इसका। चार इंची की मैं देखो इसकी लंबाई ले रही हूँ। इस तरीके से निशान लगाना है आपको। इस निशान को हम सीधा लगाएंगे बिल्कुल। तो ये देखो मैंने चार चार इंची का पूरा निशान लगा लिया है। अब जैसे मैंने निशान लगाया है वैसे ही मैं इसकी अब कटिंग कर दूंगी। तो कटिंग मैंने कर ली है। अब इसमें हम चैन डालेंगे। तो देखो मैंने चैन ले ली है। इस तरीके से आपको ये सिलाई लगानी है। इसमें सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसे अंदर की साइड फोल्ड करके ऊपर की साइड से एक सिलाई लगानी है। ऊपर की साइड से मैंने सिलाई लगा ली है। अब दूसरा जो पार्ट कटिंग किया था हमने उसको अटैच करेंगे इसमें। इस पर भी मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसके ऊपर से भी हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखो सिलाई मैंने दोनों साइड लगा ली है। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। लॉक मैंने डाल लिया है। तो ये देखो इस तरीके से आप रेडी कर लेना। अब ये मैंने तनी बना ली है इसकी। अब आपको तनी की लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी। तो ये देखो एक इंची की चौड़ाई है। अब इसकी मैं लंबाई नाप रही हूँ। तो ये देखो इक्कीस इंची की लंबाई है इसकी। आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से भी ले सकते हो। अब ये आपको लंबाई की साइड से फोल्ड करना है। तो देखो बीच बीच में मैंने सेंटर निकाला है इसका। इस तरीके से आपको निशान लगा लेना है चौक से। तो ये देखो निशान मैंने लगा लिया है। इस निशान पे से हम इस तरीके से रखेंगे। तो ढाई इंची का मैं गैप ले रही हूँ इसमें। इस तरीके से दोनों साइड पे ढाई इंची का निशान लगा लेना है। तो देखो निशान मैंने लगा लिए हैं। अब आपको तनी किस तरीके से अटैच करनी है, तो देखो इस तरीके से इसे फोल्ड करके और ऊपर की साइड से सिलाई लगा देनी है आपको। तो ये देखो दोनों साइड मैंने तनी अटैच कर ली है। अब आपको ये दो फोल्ड में रखना है इस तरीके से। ये हमने चौड़ाई की तरफ से फोल्ड किया है। अब बीच का सेंटर निकालना है इसका, आप इस तरीके से निकाल सकते हो। तो ये देखो आप इस तरीके से निशान लगाने हैं। दो इंची का निशान लगा रही हूँ मैं। ये बॉक्स बनाना है दो बाई दो का।
तो ये देखो दो बाई दो का मैंने बॉक्स बना लिया है। दोनों साइड पे सेम तरीके से निशान लगाने हैं। तो मैंने दोनों साइड लगा लिए हैं निशान। अब इसकी मैं कटिंग करूँगी। तो ये देखो कटिंग मैंने कर ली है। अब आपको ये खोलना है बैग को। तो इसमें हमें अभी कपड़ा अटैच करना है पॉकेट के लिए। तो ये देखो मैंने कपड़ा ले लिया है। इस तरीके से आपको कोई कपड़ा ले लेना है और यहाँ से आपको पूरे चारों ओर से सिलाई लगा देनी है इसमें। तो ये देखो सिलाई मैंने लगा ली है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसकी मैंने कटिंग कर दी है। ये हमारी पॉकेट का रेडी हो चुकी है। पॉकेट का कपड़ा भी मैंने अटैच कर लिया है इसमें। अब आपको ऊपर की साइड इसमें चेन लगानी है। तो देखो चेन को आपको इस तरीके से रखना है और किनारे से सिलाई लगानी है। सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसके ऊपर से हम चेन पे सिलाई लगाएँगे। तो देखो आपको इसके ऊपर की सिलाई लगानी है। सेम तरीके से हमें यहाँ पे भी अटैच करना है। दूसरी साइड भी हम चैन, मैंने चैन खोल ली है। दो पीस में मैंने चैन कर ली है ये। अब ऊपर की साइड से भी हम सिलाई लगा देंगे इसमें। तो देखो दोनों साइड मैंने अटैच कर ली है चैन को। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। तो सीधा करके मैं बैग को लॉक डाल रही हूँ। तो देखो मैंने लॉक डाल लिया है। अब इस बैग को हम उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद आपको देखो ये चैन का हिस्सा बिल्कुल बराबर के सेंटर पे लेना है। अब इस पर सीधी सिलाई लगानी है। दोनों साइड पे सेम तरीके से ही सिलाई लगानी है। इसका बनाने का तरीका बहुत सिंपल है, आप बना के देखना। तो ये देखो, अब इनको हम सिलाएँगे जो हमने बॉक्स कटिंग किए थे। तो देखो इस साइड से आपको इस तरीके से पकड़ना है और सीधी सिलाई लगानी है। दोनों साइड पे हम सेम तरीके से सिलाई लगाएँगे। तो ये देखो सिलाई मैंने दोनों साइड पे लगा ली है। इसका बनाने का तरीका बहुत सरल है, आप बना के देखना, बहुत सिंपल है। अब मैं आपको भी बैग सीधा करके दिखाऊँगी। तो ये देखो मैंने आपको ये बैग सीधा करके दिखाया है, कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, आप बना के देखना। और बहुत सिंपल तरीका है इसका बनाने का और बहुत मीडियम साइज़ का बैग है ये। तो देखो मैंने आपको पॉकेट भी खोल के दिखाई है इसकी। मुझे तो बहुत अच्छा लगा, आप कमेंट में बताना आपको कैसा लगा। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.